आज की एक्सरसाइज है अभ्यास बारह, अंतिम बड़ा अंकुश। अंतिम बड़ा अंकुश होता है टा, ठा, डा और ढा। इन चारों व्यंजनों को छोटा कर देगा ये। जैसे क्या है, प्रारंभिक और अंतिम छोटा अंकुश और अंतिम बड़ा अंकुश, तीनों में ही एक ही चीज़ रहेगी कि इनके जो व्यंजन हैं जिनको हम छोटा करना चाह रहे हैं वो खुद शब्द की शुरुआत कर रहे होंगे तब नहीं बनाए जाएंगे, और किसी व्यंजन के बाद में है तब ये बनाए जाएंगे। तो वही चीज़ इसमें भी लिखी हुई है, टा ठ डा ढ से शब्द शुरू होते हैं तब तो टा ठ डा का अंकुश नहीं बनाते हैं। यदि किसी व्यंजन के बाद में टा ठ डा होते हैं तो इनका अंकुश हर किसी व्यंजन के अंत में छोटा अंकुश नापाफा से कुछ बड़ा होता है। मतलब जो अभी आपने एक्सरसाइज नंबर ग्यारह में सीखा था वो अंतिम छोटा अंकुश था जो कि ना पाफा को छोटा करता है। अब ये अंतिम बड़ा अंकुश है जो कि टा ठ डा ढ को छोटा करेगा। ठीक है, तो वही सभी व्यंजनों पर कैसे लगाएंगे, शब्द के शुरुआत में, बीच में या बाद में स्वर कैसे लगाएंगे, सारी चीज़ सीख लेते हैं फटाफट। तो देखें सभी सैंतालीस व्यंजनों पर, सैंतालीस व्यंजनों में पहले सीधे जितने हैं उन पर, जितने सीधे अधोगामी हैं ऊपर से नीचे वाले, अंत में इच्छानुसार दिशा में चाहे दाईं ओर चाहे बाईं ओर आप बना सकते हैं, चाहे ता वर्ग चाहे पा वर्ग चाहे चा वर्ग। जैसे तट है तो तट जो था अभी तक आप जो बनाते थे वो बनाते थे ता ये और टा ये। अब क्या कर सकते हैं आप, तट ता चाहे आप ऐसे बना दो चाहे बना दो तट आप ऐसे, पर एक बात का ध्यान रखना, ये अंकुश छोटा नहीं हो पाए, जैसे इतना छोटा कर दे कहीं, ये तन हो जाएगा और ये तप हो जाएगा। ऐसे ही पावर्ग पर देख लें, जैसे पट हम इतना लिखते थे वो अब कर सकते हैं हम, चाहे इतना चाहे इतना, थोड़ा सा बड़ा रखेंगे, ये नहीं कि इसको हमने छोटा सा अंकुश लगा दिया तो ये तो पन हो जाएगा और ये पप हो जाएगा। ठीक, जैसे चट है तो चट जो हम बनाते थे इतना, वो बन जाएगा इतना चाहे इतना, पर ये ध्यान रखना इतना छोटा सा नहीं रखना है। ठीक, तो इस प्रकार से आप ये सीधे अधोगामी पर बना लेंगे। और खुद इंजन होंगे तो बनेंगे नहीं, जैसे टच शब्द हो तो आप सोचें टा को छोटा करते हैं, सो नहीं, शब्द की शुरुआत हो रही है, अब नहीं बन पाएगा। अब देखें सीधे ही ऊर्ध्वगामी में जो नीचे से ऊपर होते हैं उनमें कैसे बनाएंगे। रट, या हट, तो इसमें भी मैंने बताया इच्छानुसार दिशा में बना सकते हैं आप। रट ऐसे जो बनाते हैं वो चाहे आप ऐसे बना दें चाहे ऐसे। और एक बात ध्यान रखना, इतना छोटा सा मत रखना, ये रफ हो जाएगा, ये रन हो जाएगा। अंकुश अंकुश की तरह लगे, ज़्यादा बड़ा भी नहीं, कहीं व्यंजन होते हैं वो लगने लग जाएं। जैसे हट, तो हट इतना लिखते थे वो इतना लिख दो, चाहे इतना, ठीक है। इसके बाद यट है, तो यट जो आप इतना लिखते थे वह इतना कर दो या इतना, ठीक। बट है तो वट आप जो इतना लिखते थे वो आप इतना चाहे इतना, इच्छा अनुसार दिशा, ठीक। यही शब्द की शुरुआत कर रहे होंगे तब इनको बनाएंगे नहीं। जैसे टर हो जाए तो आप सोचें कि टा को छोटा करें, सुनी टा पूरा रा पूरा है, ठीक। अब सीधे सीधे अग्रगामी में देखें कैसे बनाएंगे। इसमें भी इच्छानुसार दिशा में जैसे कट बनाते हैं आप, का ये टा ये, तो कट आप चाहे ऐसे बना दो चाहे आप ऐसे बना दो, पर ध्यान रखना छोटा नहीं हो पाए। जैसे आपने इतना छोटा कर दिया ये कन हो जाएगा, ये कप हो जाएगा। खट है तो खट आप क्या करेंगे, खट को चाहे ऊपर लिख दो चाहे नीचे। अच्छा जी, काट और डार्क लाइट अभी आपको शुरुआत में लेने हैं, जब तक आपकी वाक्य बनाने की पावर नहीं आ रही है। उसके बाद में तो डार्क लाइट ये सारी चीज़ बंद हो जाती है, जो बीच में कट देते हैं वो भी, और पेंसिल के जगह पेन से ही लिखना स्टार्ट करा देते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम में कभी-कभी कॉपी ऐसी मिलती हैं जो पेंसिल सही से नहीं चल पाती हैं, तो इस वजह से आगे जाके आपकी आदत वही पेन की डलवा दी जाएगी। अभी शुरुआत में आप कुछ दिन ले सकते हैं। अब भाई सीधे अधोगामी में भी हो गए, ऊर्ध्वगामी में भी, अग्रगामी में भी। अब आते हैं हम सभी टेढ़े व्यंजन, जो सैंतालीस व्यंजनों में सत्ताईस तो हमने सीधे रखे थे और बीस टेढ़े। उन टेढ़े में कैसे बनाएंगे, तो सभी टेढ़े व्यंजनों में अंत में अंदर की ओर बड़ा सा अंकुश। इसमें इच्छा अनुसार मत लगाना, कहीं इच्छा अनुसार बना दें। इसमें क्या करना, अंत में जहां व्यंजन का अंत हो रहा हो वहीं अंदर की तरफ। अंदर क्या चीज़ होती है, जैसे ये जो घूम है तो ये जो ऊपर की कमर टाइप की है वो तो बाहर, और जो घूम है वो अंदर। जैसे इसकी ये बाहर, ये अंदर, ये अंदर और ये बाहर, ठीक है। तो अंदर की तरफ लेना है आपने, कैसे, इस तरफ अंदर की तरफ, इसका ऐसे, इसका इस प्रकार से, इसका ऐसे, ठीक है।
ये बंद नहीं करना है, इस तरीके से खुलासा, ठीक। मट, तो मट हम इतना लिखते थे, वो अब आप इतना रखना है, ठीक है। इसमें इच्छा अनुसार नहीं कि माँ ये टा बाहर की तरफ, ठीक है। और ध्यान रखना ये बड़ा सा ही रहे, कहीं आप इतना छोटा सा रख दिया तो ये मन पढ़ने में आएगा। लट, लट जो इतना लिखते थे वो हो जाएगा इतना। नट, नट जो लिखते थे इतना वो हो जाएगा इतना। छोटा नहीं हो, नहीं तो ये नन पढ़ने में आएगा। सट, सट जो आप लिखते थे वो लिख जाएगा अब इतना, या सा का व्रत का प्रयोग करेंगे तो इतना। मैंने आपको कई बार बताई है कि आप हर व्यंजन को दो दो तीन तीन बार बनाना सीखेंगे तरीके से, ठीक। अब आपने हर किसी व्यंजन पर बनाने सीख लिए, अधोगामी पर, सीधे पर, और ऊर्ध्वगामी सीधे पर, और अग्रगामी सीधे व्यंजनों पर, और टेढ़े पर भी ही बनाना सीख लिया। तो अब ये तो है नहीं कि शब्द के शुरुआत में और बाद में ही आए, जब दो दो तीन तीन चार चार व्यंजनों का शब्द हो कैसे बनाएंगे वह चीज़ देखें। मतलब क्या है, बीच में, जब बीच में आए तब कहाँ कैसे बनाएंगे। तो बीच में जहाँ आप बना रहे हैं वहीं, जहाँ आप बना रहे हैं वहीं, ये क्या है, जहाँ आप बना रहे हैं वहीं। जैसे मान लो कटर शब्द है, आप काम में इच्छानुसार बना रहे थे ऊपर की तरफ, जब ऊपर बना रहे हैं तो ऊपर बना दो, नीचे बना रहे हैं तो नीचे बना दो, हो गया। पटर, अगर आप इधर बना रहे हैं तो ये हो गया पटर, और आप इधर बना रहे हैं तो ये, पर ये व्रत बनना है, गलत हो गया। क्या करना है यहाँ पर, ये रा दो प्रकार से पढ़ाया था आपको, ऊपर से नीचे वाला वो बना देना, ये व्रत नहीं बन पाए। पटर है तो पा टर ऐसे, दोबारा देखें आराम से, पा ट र ऐसे पटर। लटर, लटर, डटकर, डट कर, ठीक है। तो जहां आप बना रहे हैं वहीं, जी कर कहाँ से आया, जो आपने प्रारंभिक अंकुश में सीखा था ना वो वाली चीज, नहीं तो अभी जो आप बनाओगे डा टा क र, ठीक। इसके बाद टाठा डा का अंकुश बनाते कब नहीं है, इनको पूरा ही बनाते हैं। कुछ जगह ऐसे ही हैं जहां आप इनका अंकुश नहीं बनाकर पूरा ही रखेंगे। तो नंबर वन, टाठा डा से शब्द शुरू हो तब नहीं, मतलब वही एक ही बात है, शब्द शुरू हो रहा हो तब नहीं बनाना। जैसे डच है, टच है तो टच पूरा ही, डक है तो डक पूरा ही। और टा ठा ड ढ स्वर के साथ में शब्द का अंत कर रहे हों तब अंकुश नहीं बनाते हैं। जैसे है क्या, ये कहना चाह रहा है कि शब्द यानी टाठा डा से समाप्त हो रहा हो, जैसे लट है समाप्ति तो हो रहा है, और किसी स्वर के साथ खत्म हो रहा हो तो नहीं बनाते हैं। जैसे लट है तो लट, लटी तो लटी पूरा। पर हाँ, ये चीज़ अभी आपको रखना है जब तक आपके अंदर वाक्य बनाने की पावर नहीं आ रही है। लास्ट में क्या करेंगे आप, इसको बना देंगे लट लटी। पर आप सोचेंगे कि ये ला का स्वर होगा तो वो कहाँ बनाएंगे या उसका, तो वो वाक्य के अकॉर्डिंग पढ़ने में आ जाता है किसका स्वर है, कौन से पर क्या है, सारी चीज़। ठीक, अभी आप शुरुआत में आप क्या कर सकते हैं, अभी यही बनाना, जब जैसी पावर आती जाएगी मैं एक साथ सभी के नियम तोड़ने के तरीके बताऊंगा। उस समय जब आप स्टोरी लिख रहे होंगे, कुछ पढ़ना और लिखना आ जाएगा तो आपके अंदर इतनी क्षमता आ चुकी होगी कि हाँ ये चीज़ होनी ज़रूरी है, ये चीज़ ज़रूरी नहीं है। आगे देखें, जैसे कट, तो कट जो पहले इतना बनाते थे ये तो, ये तो बना सकते हैं, पर कटी, कटी पूरा ही, पर ये भी लास्ट में तोड़वा देंगे नियम, बना देने हैं ऐसे। ठीक है, अभी आप इसको ऐसे बना के चलना। ठीक, स्वर मान लो है क्या स्वर वाली चीज़, भाई खुद स्टार्ट हो रहा था शब्द इन्हीं चीज़ों से तो, तो आप बना ही नहीं रहे हैं। जैसे टच है तो टा ये बना रहे हैं और चाहिए, तो टा से पहले वाला तो पहले दे देंगे आप, बाद वाला बाद में दे देंगे, और, और व्यंजनों का अपनी अपनी जगह दे देंगे। और शब्द के अंत में है यही व्यंजन और उन पर स्वर हैं तब भी हम नहीं बना रहे हैं, अभी मैंने मना करा था ये रहे, तो यहाँ भी कोई स्वर की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो फिर स्वर की कहाँ ज़रूरत पड़ेगी? जैसे है क्या, ये टाठा डा शब्द में बीच में होंगे, और जब बीच में होंगे उन पर वो स्वर होगा, तो वो स्वर कहाँ लगाएंगे उसकी सीख लें आप लोग। जैसे क्या है, जब बीच में हो तो टाठा डा के तुरंत बाद में, टाठा डा के तुरंत बाद में जो भी व्यंजन हो, जैसे टाठा डा के बाद में रा है, तो उस व्यंजन के लेफ्ट हैंड पर तो इस टाठा डा के लगा के चलना, और राइट हैंड साइड पर इसके खुद के लगा के चलना। ठीक है, जैसे कटर है तो कटेर में आपने का बना दिया, टा का अंकुश रा ये, तो इसका जो स्वर है रा के, मतलब इनके तुरंत बाद में जो भी व्यंजन हो उसके लेफ्ट में, जैसे रा है, रा के लेफ्ट में, रा का लेफ्ट इधर है, राइट इधर है, तो इधर तो चलेंगे ये अंकुश के और इधर चलेंगे इसके खुद के। जैसे क्या है, कटेर है। का से पहले वाले तो इधर चलेंगे, का के बाद वाले इधर के, टा के चल रहे हैं इधर और रा के चलेंगे इधर, ठीक है। ऐसे हो जाता है पढ़ने में। जैसे लुटेरे हैं तो लुटेरे, लू की तो अपनी जगह मत भी लगाओ, लाइन कटी हुई है, टे की ये, रे की ये। और मैंने आपको काफ़ी बार बताया है कि आगे जाके तो ये स्वर लगाते ही ना है, डायरेक्ट लिखते चले जाते हैं। अब पर शुरुआत में ज़रूरत पड़ती है इनकी। शब्द में टाठा डा के तुरंत बाद में जो भी व्यंजन हो उसी के बाईं ओर टाठा डा की ओर दाईं ओर टाठा डा के बाद में जो व्यंजन हैं उसी के, ये वही चीज़ बता रहा है, मैंने जो लिख दिया है। शब्द में टाठा डा के तुरंत बाद में जो भी व्यंजन हो उसी के बाईं ओर टाठा डा के, जैसे टाठा डा के बाद में रा था तो उसकी बाईं ओर यानी लेफ्ट हैंड टाठा डा के स्वर हैं, और दाईं ओर टाठा डा के बाद में जो व्यंजन है उसी के, मतलब टाठा डा के बाद में जो व्यंजन है वो, या ऐसे लिख लो, लेफ्ट हैंड पर तो है अंकुश के और राइट हैंड पर खुद उसी व्यंजन के, ठीक। तो ये इस प्रकार से बनाना सीख लिया आपने, ठीक। अब थोड़ा छोटे रूप में सीखें। आपने सीखा था अभी टाठा डा का टा ठा डा और ढा का अंकुश लगाना, छोटा करना इनको। तो जो सीधे अधोगामी है आपने उनके अंत में लेफ्ट या राइट दोनों तरफ इच्छानुसार लगाया। ऊर्ध्वगामी में भी इच्छानुसार लेफ्ट चाहे राइट में, अग्रगामी में भी इच्छानुसार लेफ्ट चाहे राइट में, और टेढ़ों में लगाया था आपने अंदर की ओर। कहाँ? अंदर की ओर। तो अंदर की ओर में क्या? इस तरफ, ठीक। और बीच में, जब बीच में आया, दो किसी व्यंजन के बीच में आया, ऐसा जैसे ता और चा के बीच में आया, ता और चा के बीच में आया, तो इसको कहाँ लगाएंगे? तो मैंने आपको बताया था आप जहाँ बना रहे थे वहीं, जैसे तटच था तो ता टा च, इच्छा अनुसार। तो इस तरीके से ये आपको ये वाली एक्सरसाइज टा ठा डा को छोटा करना सिखा देगी। टच, अब टच में खुद इंजन नहीं बनेगा, पूरा ही बनाओ डट कर, तो डा तो बन नहीं सकता, टा जरूर बन जाएगा। डा ये टा का अंकुश और कारा कर, और रा का अंकुश लगाएंगे तो डट कर। नटखट, तो ना में टा का अंकुश लगाओ, नट ख ट, नटखट।
चटक, चाये, टाये, काये। सड़क। अब देखो ये ड़ा है, डा नहीं है, ड़ा। यहाँ अंकुश मत लगाना। सा, ड़ा, क। यहाँ व्रत वाला प्रयोग कर लो, व्रत पढ़ाया आपको। फट, फा, टा, का, र, फटकार। और अगर आप इसी में रा का अंकुश का प्रयोग करेंगे तो फा, टा, कार, फटकार। ठीक है। चट्टान, चा, टा टा, न, चट्टान हो गया। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको बनाने हैं, ये सारे शब्द हैं, इनको बना के प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, तो ये एक्सरसाइज आप लोगों को टा, ठा, डा, ढा जहाँ भी ये आएंगे शब्द में वो बनाने छोटे से कर देगी। आप लोगों को ध्यान रखना है, जहाँ से मैंने पढ़ाना सिखाया है वहाँ से सही से एक तरफ से ही पढ़ना स्टार्ट करना। जैसे आपने अधोगामी पर सीखा है, ऊर्ध्वगामी पर, फिर अग्र में, फिर टेढ़ों में, फिर बीच में कहाँ नहीं बनाते वो, और फिर स्वर। ठीक।